Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bihar के नालंदा का sonu, जो कि बारह साल का है, आजकल सुर्खियों में है। sonu ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से नालंदा दौरे के दौरान भीड़ के सामने पढ़ाई में सरकारी सहायता दिलाने की गुहार लगाई थी। इसका वीडियो इंटरनेट मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। इसके साथ ही sonu की काफ़ी सराहना भी हो रही है। इस मामले में अब वायरल बॉय sonu की मदद के लिए actress Gauhar Khan ने मदद का हाथ बढ़ाया है। gauhar Khan ने ट्वीट के जरिए sonu की तारीफ की है और पढ़ाई को लेकर आर्थिक मदद करने की बात कही है। इसके साथ ही sonu के बारे में जानकारी भी मांगी है। अदाकारा gauhar Khan ने ट्वीट कर sonu की तारीफ की। उन्होंने लिखा कि कमाल का लड़का है, sonu के पास अपना एक विजन है और ये बहुत ही होनहार लड़का है। एक्ट्रेस ने पढ़ाई में आर्थिक मदद करने के लिए वायरल बॉय sonu के बारे में जानकारी मांगी है और इसे देश का भविष्य बताकर लोगों से भी sonu की मदद करने की अपील की है। सी एम नीतीश कुमार से लगाई है गुहार। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चौदह मई को नालंदा के दौरे पर थे। वे लोग से मिलकर उनकी परेशानी सुनकर अधिकारियों को निराकरण का निर्देश भी दे रहे थे। इसी दौरान भीड़ से निकलकर हरनौत प्रखंड के नीमाकोल निवासी रणविजय यादव का बारह वर्षीय पुत्र sonu कुमार मुख्यमंत्री के सामने पहुंच गया। छठी कक्षा में पढ़ने वाले sonu ने मुख्यमंत्री से आगे की पढ़ाई में मदद करने की बात कही। इस दौरान sonu ने सरकारी स्कूल में पढ़ाई की स्थिति और पिता के शराब पीने की शिकायत भी कर डाली। उसके बाद सुन सी एम मुस्कुराए और उनकी तारीफ भी की थी। इस पूरी घटना को किसी अन्य ने वीडियो बना लिया और इंटरनेट पर sonu वायरल हो गया। sonu की मदद के लिए कई लोग उससे जुड़ने को तैयार है। वहीं बात करें तो जब से नीतीश कुमार से आंख से आंख मिलाकर बात करने वाला ये बच्चा sonu ने जिस तरीके से bihar की जो प्राइमरी स्कूल है उसके साथ शराबबंदी का पोल खोल दिया, उसके बाद इस बच्चे की जय जयकार हो रही है और हर कोई जब इस बच्चे की बातों को, इसके विजन को सुन रहा है तो उसका मुरीद हो जा रहा है। आपने भी सुना ही होगा। इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। धन्यवाद।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.